चलो भैया एकदम ताज़ा ताज़ा क्वेश्चन NEET2023 का, आ जाओ भैया, आ जाओ जल्दी आ जाओ। क्वेश्चन कह रहा है, in tissue culture experiments leaf mesophyll cells are put in a culture medium to form callus. This phenomena may be called as. आया समझ क्वेश्चन? कह रहा है एक टिश्यू कल्चर एक्सपेरिमेंट में लीफ मीजोफिल सेल को हमने कल्चर मीडियम में रखा और उसने बनाया एक कैलस। ये फिनोमेना को हम क्या कह सकते हैं? सेनेसेंस, डिफरेंशिएशन, डी डिफरेंशिएशन या फिर डेवलपमेंट। देखो ये कह सकते हैं कि ये मतलब डायरेक्ट NCERT की लाइन से तो नहीं है क्वेश्चन, ये थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन कह लो या फिर थोड़ा घुमा के पूछा गया क्वेश्चन। क्यों? क्योंकि ये एक एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है। तो हमने एक मीजोफिल, लीफ मीजोफिल सेल को एक कल्चर मीडियम में रखा और वो कैलस बना रहा है, मतलब कुछ ना कुछ तो होगा इसमें जो कैलस बना रहा है। सेनेसेंस, ये तो तुम्हें पता है यार, ये तो देखते ही काट दोगे, एकदम गलत ऑप्शन है। अब तुम्हें कंफ्यूजन हो रही हो कि इन तीनों में डिफरेंशिएशन लगाएँ, डी डिफरेंशिएशन या फिर डेवलपमेंट, ठीक है। तो देखो मानो एक लीफ है प्राइमरी मेरिस्टेम से बनी हुई, उसके अंदर तुम्हें क्या दिख रही है? मीजोफिल सेल। अब मीजोफिल सेल के अंदर तुम्हें क्या मिलेगा बताओ? पेरेन्काइमा देखेगा नहीं दिखेगा? पेरेन्काइमा किसी चीज के डिफरेंशिएशन से बना होगा, इतना तो समझ में आ रहा है, पेरेन्काइमा डिफरेंशिएशन से बना होगा ना। अब तुम ये बताओ कि तुम लीफ मीजोफिल सेल को, यानी कि जिसके अंदर पेरेन्काइमा है, उसे तुम एक कल्चर मीडियम में रखो जो कि आग, आगे डिवाइड करके कैलस बना रहा है। अब तुम ये बताओ जब ये खुद पेरेन्काइमा डिफरेंशिएशन से बना है तो क्या जब वो दोबारा डिवाइड करेगा तो उसे डिफरेंशिएशन ही क्या होगा क्या तुम हैं यार, आसान है नहीं है? अब बताओ, तो ये तो गया तुम्हारा, क्या लगाओगे जब कोई परमानेंट सेल, मतलब ये डिवाइड हो गया एक बार परमानेंट बन गया था पेरेन्काइमा, तो अब तुम उस परमानेंट टिश्यू को, परमानेंट सेल्स को दोबारा डिवाइड करवा रहे हो, तो यार डी डिफरेंशिएशन क्या हो गया ना उससे। तो तुम, तुमने प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में टॉपिक पढ़ेंगे, डिफरेंशिएशन, डी डिफरेंशिएशन, री डिफरेंशिएशन, तो इसमें कौन सा लग रहा है बताओ? डी डिफरेंशिएशन, एकदम सही जाओ। ये डेवलपमेंट तो यार कहीं से कहीं तक ना होगा। आया समझ में? आसान था क्वेश्चन, बस हाँ थोड़ा थोड़ा घुमा के कर दिया, मतलब एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन कह सकते हैं इसे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नहीं नेक्स्ट क्वेश्चन में। Okay bye.